नमस्कार, Guddi ki potli में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज इस वीडियो में हम चाय का मसाला बनाएंगे और चाय का मसाला बनाने से पहले एक हम्बल रिक्वेस्ट, यदि आप mere channel पर नए हैं, अभी तक आपने mere channel ko subscribe नहीं किया तो please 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 video शुरू करने से पहले आप mere channel ko subscribe कर लें ताकि मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना और channel ko subscribe करना बिल्कुल ही फ्री है। तो आइए अब हम अपने चाय के मसाले को बनाना स्टार्ट करते हैं। चाय का मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो मसाले लिए हैं सबसे पहले वो मैं आपको बता रही हूँ। बड़ी इलायची पाँच, जिसको छील कर छिलके अलग कर लिए हैं और केवल और केवल दाने लिए हैं। जायफल एक, जिसको तोड़कर पीस लिया है। साबुती जायफल नहीं लेना वरना हमारी मिक्सी के ब्लेड को तोड़ देगा। लौंग एक टेबलस्पून, सौंफ दो टेबलस्पून, काली मिर्च एक टेबलस्पून, हरी इलायची पचास गिन कर ली है, दालचीनी दस ग्राम, मुलट्ठी का पाउडर दो टेबलस्पून। इसी के साथ जितने भी हमने मसाले लिए हैं अपने टेबलस्पून से बिल्कुल फ्लैट नापते हुए लिए हैं। ये जो मुलट्ठी का पाउडर है किसी भी किराने की दुकान से, पंसारी की दुकान से, परचून की दुकान से आपको आसानी से मिल जाएगा। अब हम इन मसालों को भूनेंगे। मसालों को भूनने के लिए हम हैवी बॉटम वाला फ्राइंग पैन ले लेंगे या फिर तवा ले लेंगे और सारे मसालों को हम डाल देंगे। देख लीजिए, मुलट्ठी को छोड़कर हमने सारे मसाले डाल दिए हैं। इसको हमने नहीं डालना वरना हमारी मुलट्ठी बिल्कुल जल जाएगी। अब हम इसको भूनेंगे। गैस को मीडियम टू लो फ्लेम पर करके अपने मसालों को लगातार चलाते हुए लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम भूनेंगे। ज़्यादा डार्क गोल्डन ब्राउन बिल्कुल नहीं करना वरना हमारा मसाला काला हो जाएगा। जहाँ पर मसालों ने रंग बदल लिया है, सौंफ की तिड़कने की आवाज़ आनी शुरू हो गई है और मसालों की भी सौंधी सौंधी खुशबू आनी शुरू हो गई है। इस स्टेज पर हम गैस को बंद कर देंगे और मसालों को एकदम से हम प्लेट में डालकर ठंडा कर देंगे। मसालों को गर्मा गर्म नहीं पीसना वरना मिक्सी का ढक्कन फट जाएगा और सारी गर्माहट हमारी फेस के ऊपर पड़ेगी। इसको पहले अच्छे से प्लेट में फैलाकर इसे रूम टेम्परेचर में लाएंगे, फिर हम इसको पीसेंगे। यहाँ पर सारे मसाले ठंडे हो गए हैं। अब हम इसे मिक्सी में डालकर पीसेंगे।
यहाँ पर हमने अपने मसाले को पीस लिया है। मसाला एकदम से हमने बारीक पीसा है। अब सबसे पहले हम इसकी चाय बनाकर आपको दिखा रहे हैं। चाय कैसे बनाएँगे। चाय का मसाला एक कप में एक चुटकी डलेगा, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि इसको हम तीन तरीके से चाय में डाल सकते हैं। नंबर एक, उबलती हुई चाय पत्ती में हम एक चुटकी डालकर इसको चाय के साथ दो से तीन मिनट के लिए उबाल लें। नंबर दो, चाय में जब अच्छे से उबाला आना शुरू हो जाए तब भी एक कप में एक चुटकी चाय का मसाला डालकर गैस को बंद कर देंगे और इसके हम ढक्कन से ढककर दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। इससे भी चाय में खुशबू बढ़िया से आएगी। नंबर तीन, चाय को ग्लास में डालने के साथ एक कप में एक चुटकी मसाला डालेंगे। चम्मच चाय के मसाले को डालकर इसको हम अपने चम्मच से हल्का सा हिला देंगे और इस तरीके से भी हम इस मसाले का यूज कर सकते हैं। इस तरीके से सारा मसाला हमारे अंदर जाता है, जिससे हमें ठंडक नहीं लगती, गला नहीं खराब होता। अब हम इसे स्टोर करेंगे। चाय के मसाले को स्टोर करने के लिए डेली यूज के लिए मैं यहाँ पर एक छोटी सी बर्नी में इसको स्टोर कर रही हूँ और इसको भी मैंने एक बाउल में रखा है ताकि जो मसाला गिरे वो इसी में गिरे। इसी से उठाकर मैं बर्नी में फिर से पलट दूँगी। अगर हम नीचे प्लेट नहीं रखते तो स्लैब पर गिरा मसाला सारा खराब चला जाता है। बचे हुए मसाले को मैं एक बड़ी शीशी में डालकर स्टोर करूँगी। इसी के साथ वीडियो के कंप्लीट होते ही मेरी बिटिया अपने छोटे बर्तनों को ले आई है। कोका कोला का क्रेट है, उसके खिलौने हैं और उसकी पूरी जिद होती है कि मेरे खिलौने भी आप अपनी वीडियो में शो करें। तो मुझे करने चाहिए या नहीं ये भी नहीं मुझे मालूम। प्लीज आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। इसी के साथ हमारा चाय के मसाले की वीडियो कंप्लीट हो गई है। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, बताने का तरीका कैसा लगा, प्लीज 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 मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। जल्दी ही मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Guddi ki potli। नमस्कार, धन्यवाद।